Preview, preview.
Yahya Khan भाई जो है वो 1969 में आए। आपके सामने मैंने आपको बताया था कि अयूब खान 1958 से लेके 1969 तक थे और फिर अयूब खान ने रिजाइन कर दिया। 25 मार्च 1969 में अयूब खान ने रिजाइन कर दिया। रिजाइन करने के बाद अयूब खान ने अपने दोस्त Yahya Khan को बुलाया और बोला तुम आ जाओ कंट्रोल पर। जब Yahya Khan आए तो Yahya Khan ने सबसे पहले, जब भी कोई आता है ना मार्शल लॉ लगाने, तो वो अपना कॉन्स्टिट्यूशन एब्रोगेट कर देता है। तो इन्होंने 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन एब्रोगेट कर दिया जो कि अयूब खान ने बनाया था, और इन्होंने मार्शल लॉ लगा दिया। आप ये बताओगे 1969 में अयूब ने रिजाइन करा, अयूब ने Yahya Khan को बुलाया, Yahya Khan ने कॉन्स्टिट्यूशन हटाया और मार्शल लॉ लगा दिया। मार्शल लॉ लगाने के बाद इन्होंने एक वक्ती तौर पे कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जिसका नाम था लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर। और लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर आपके पास पेपर के अंदर 4 मार्क का सवाल आ सकता है कि सर ये लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर क्या था। तो लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर जो था वो आपका इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन था, मतलब ये है कि ये आपके पास वक्ती तौर का कॉन्स्टिट्यूशन था। और हम इस लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर को एल एफ ओ भी कहते हैं। अगर पेपर, पेपर में आ जाए कि व्हाट वाज एल एफ ओ, घबराना नहीं है। एल एफ ओ 1970 के अंदर आया। कब आया? 1970 के अंदर आया, Yahya Khan ने दिया। ये वक्ती तौर का कॉन्स्टिट्यूशन था और वक्ती तौर के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्या कहा गया कि मैं इलेक्शन करवाऊंगा। क्या बोला गया? मैं इलेक्शन करवाऊंगा, वन मैन वन वोट। पहली दफा किसी बंदे ने बोला मैं इलेक्शन करवाऊंगा। अगर मैं बात करूं तो अयूब खान ने तो 80,000 इलेक्टोरेट से 80,000 इलेक्टोरेट्स में क्या कर रहा था, वो बंदे सेलेक्ट कर करके अपना ही रूलर ला रहा था। लेकिन इस बंदे ने कहा कि हर बंदे के पास हक होगा कि वो अपना वोट दे सकेगा, वन मैन वन वोट। उसने कहा मैं नया कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम करूंगा, नया कानून बनाऊंगा, 1962 वाला फालतू है। फिर उसने कहा इस्लामिक आइडियोलॉजी लाऊंगा। इस्लामिक आइडियोलॉजी मतलब कि पाकिस्तान को जो रूल करेंगे वो इस्लाम के हिसाब से करेंगे, इस्लाम के दायरे से बाहर नहीं जाएंगे। माइनॉरिटीज जो हैं, हिंदूज हो गए, सिख्स हो गए, क्रिश्चियनिटी हो गए, उन सब के राइट्स को प्रोटेक्ट करूंगा। फिर इन्होंने कहा जो हेड होगा, जो आपका प्राइम मिनिस्टर होगा या जो आपका गवर्नर जनरल होगा, सॉरी जो आपका प्रेसिडेंट होगा, वो सारे के सारे मुसलमान होंगे। और जो इलेक्शन जीतेगा मैं उसको पावर क्या कर दूंगा, ट्रांसफर कर दूंगा, और प्रेसिडेंट की पावर क्या होगी, ज्यादा होगी।
अब आपने ये बात समझनी है कि लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के अंदर इन्होंने क्या कहा। लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के अंदर 1970 में आया, किसने बनाया, हम इसको एलएफओ भी कहते हैं, Yahya Khan ने बनाया। Yahya Khan ने वक्ती तौर का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, इसमें कहा कि मैं इलेक्शंस करवाऊंगा, वन मैन वन वोट, जो जीतेगा मैं उसको पावर ट्रांसफर कर दूंगा। इन्होंने ये कहा कि वो नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, इस्लामिक आइडियोलॉजी को हम जो है वो प्रोटेक्ट करेंगे, माइनॉरिटीज के राइट्स को प्रोटेक्ट करेंगे, जो हेड होगा वो मुसलमान होगा, और ये सारी कहानी करते हुए इन्होंने एलएफओ बनाया। तो एलएफओ आपके पास चार मार्क का अगर आ जाए तो आपने रोना धोना शुरू नहीं कर देना। तो अयूब खान का, Yahya Khan कब आए? 1969 में आए। जब अयूब ने क्या कर दिया, रिजाइन कर दिया। अयूब ने Yahya Khan को बुलाया, Yahya Khan आ गए, Yahya Khan ने कॉन्स्टिट्यूशन हटा दिया और एलएफओ अपना बनाया। अब जब एलएफओ बनाया तो उसके बाद इन्होंने इलेक्शंस करवाए। क्या करवाए बेटा? इलेक्शंस। इलेक्शंस जब करवाए 1970 के अंदर, तो आप ये बताओगे कि ये पहला इलेक्शन था जिसके अंदर लोगों के पास ये चॉइस थी कि they can choose their leader. ये पहला इलेक्शन था जिसके अंदर क्या हुआ, पहले इलेक्शन जब ये हुआ तो इसके अंदर क्या हुआ, ईस्ट पाकिस्तान के अंदर स्ट्रॉन्ग कौन था? अवामी लीग, जो कि मुजीब और शेख मुजीबुर रहमान क्या कर रहे थे, लीड कर रहे थे। और आपके पास वेस्ट पाकिस्तान के स्ट्रॉन्ग कौन था? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। कौन था? Pakistan People's Party. Pakistan People's Party strong थी। अब इलेक्शन हो गए, जब इलेक्शन हुए तो वेस्ट पाकिस्तान के अंदर 81 आउट ऑफ 138 सीट्स किसकी थी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। और ईस्ट पाकिस्तान के अंदर कितनी थी? 160 आउट ऑफ 162 सीट्स अवामी लीग की। मतलब अगर मैं इलेक्शंस के रिजल्ट्स को समझूं तो इलेक्शंस अगर मैं टोटल सीट्स देखूं तो टोटल सीट्स बनती हैं 300। कितनी बनती है बेटा? 300। 162 और 138 को प्लस कर दो, 300 बनती है। अगर मैं 300 में से देखूं तो ईस्ट पाकिस्तान 160 से ज्यादा जीता है, क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान में वो सिर्फ 160 जीता है। सोचो वेस्ट में भी जीता होगा 2 3 4 5 10 कितनी जीता होगा, तो 160 से ज्यादा। और अगर मैं बात करूं जुल्फिकार की, तो Zulfikar maximum point of view पे Pakistan People's Party maximum point of view पे 83 जीत सकती थी। सर क्यों? क्योंकि उन्होंने वेस्ट पाकिस्तान में 81 जीती और ईस्ट पाकिस्तान में 160 आउट ऑफ 162 तो अवामी लीग की थी, बाकी बची दो, तो दो भी अगर आप उसमें लगा दो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, दोनों वो जीत गए तो भी 83 सीट्स बनती हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीट्स क्या थी? कम थी। आप ये बताओगे कि मुजीबुर रहमान जीत गए और जुल्फिकार अली भुट्टो हार गए। इलेक्शंस के अंदर आप क्या बताओगे, पहला इलेक्शन था, पहले इलेक्शन जब हुआ तो इसके अंदर आप ये बताओगे कि जो ईस्ट पाकिस्तान था वो स्ट्रांग था, अवामी लीग उधर स्ट्रांग थी, वेस्ट पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी स्ट्रांग थी, अवामी लीग के लीडर थे मुजीब शेख मुजीबुर रहमान, वेस्ट पाकिस्तान के अंदर जुल्फिकार अली भुट्टो। आप ये बताओगे जब इलेक्शंस होते हैं तो इलेक्शंस के अंदर कौन जीतता है? मेजोरिटी के अंदर मुजीब जीत जाते हैं, Sheikh Mujibur Rahman, and he won the elections, वो इलेक्शंस जीत गए। सही है। तो ये हमारे पास कहानी है, होपफुली आप लोगों को यहाँ तक की कहानी समझ आ गई होगी कि Yahya Khan कौन थे। Yahya Khan 1969 में आया जब अयूब ने क्या कर दिया था, रिजाइन कर दिया था। अयूब ने रिजाइन करने के बाद क्या करा बेटा, अयूब ने रिजाइन करने के बाद ये करा था कि अयूब ने Yahya Khan आ गए थे, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन एब्रोगेट कर दिया, उन्होंने मार्शल लॉ लगा दिया। फिर उन्होंने एलएफओ बनाया, लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर 1970 के अंदर बनाया। उन्होंने बोला कि भाई मैं इलेक्शन करवाऊंगा, जो जीतेगा उसको पावर ट्रांसफर कर दूंगा। उन्होंने सारी बकवास करी कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन नया फ्रेम करेंगे। उसके बाद इन्होंने ये कहा कि हम क्या करेंगे, जो भी वो होगा नया कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम कर देंगे, उसका इलेक्शन जो है वो हम करवाएंगे, ज्यादा जल्द से जल्द करवाएंगे। उसके बाद ये होगा कि ये वक्ती तौर का कॉन्स्टिट्यूशन है, नया कॉन्स्टिट्यूशन क्या करेंगे, जो भी नई गवर्नमेंट आएगी वो क्या कर रही होगी, फ्रेम कर रही होगी। और ये सारी उन्होंने कहानी बताई वन मैन वन वोट वाली। अब इलेक्शन हो गए, इलेक्शन होने के अंदर आप ये बताओगे जो पहला इलेक्शन हुआ तो पहले इलेक्शन के अंदर लोगों ने जब सेलेक्ट करा तो लोगों जब पहली दफा ये था कि लोगों को सेलेक्ट करने का मौका मिला। ईस्ट पाकिस्तान के अंदर जो सपोर्ट था वो किसका था, अवामी लीग का, और वेस्ट पाकिस्तान के अंदर सपोर्ट था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। इलेक्शन होते हैं ईस्ट पाकिस्तान के अंदर 160 आउट ऑफ 162 सीट्स अवामी लीग जीत जाती है, वेस्ट पाकिस्तान के अंदर 81 आउट ऑफ 138 सीट्स जीतती है। टोटल अगर मैं ओवरऑल देखूं तो अवामी लीग जो है वो जीत जाती है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हार जाती है। अब पेपर में एक सवाल आया, कचरा सवाल है, why victory of Awami League cause constitutional crisis? Constitutional crisis इसकी वजह से क्यों आए और किस तरीके से आए? तो सबसे पहले आप ये बताओगे कि अवामी लीग जो थी वो जीत गई, उनकी बहुत ह्यूज विक्ट्री थी कि वो भाई अपनी गवर्नमेंट बनाने वाली थी। लेकिन जो प्रेसिडेंट Yahya Khan थे जिन्होंने इलेक्शंस करवाए थे, उन्होंने अपना पहला सेशन पोस्टपोन कर दिया और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जो पोस्ट, जब वो इलेक्शन, वो जो सेशन था वो जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का पोस्टपोन हुआ तो उसकी वजह से क्या हुआ कि आपके कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आए। आप बताओगे अवामी लीग जो थी वो क्या थी, ह्यूज उसकी विक्ट्री हुई जिसकी वजह से वो अपनी गवर्नमेंट खुद बना सकते थे, गवर्नमेंट खुद बना भी सकते थे। लेकिन Yahya Khan जो थे वो कहाँ के रूलर थे, Yahya Khan थे वेस्ट के। वो ये देख ही नहीं सकते थे कि ईस्ट पाकिस्तान का कोई लीडर बने, जिसकी वजह से उन्होंने फर्स्ट सेशन जो था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का वो पोस्टपोन कर दिया। क्या कर दिया? पोस्टपोन कर दिया। फिर आप ये बताओगे कि जो लीडर्स थे वेस्ट पाकिस्तान के, कहाँ के लीडर्स थे? वेस्ट पाकिस्तान के लीडर्स थे, वो ईस्ट पाकिस्तान के लीडर्स से हेट करते थे, जिसकी वजह से, और इस दफा गवर्नमेंट ईस्ट पाकिस्तान की बन रही थी, जिसकी वजह से ये पोस्टपोन करते रहे। फिर आप ये बताओगे जुल्फिकार अली भुट्टो भाई, जुल्फिकार अली भुट्टो वेस्ट से बिलोंग करते थे, उनकी गवर्नमेंट फॉर्म नहीं हो सकती थी क्योंकि वो इलेक्शंस हार गए थे और इलेक्शंस कौन जीता था? अवामी लीग इलेक्शन जीत गई थी। अब जुल्फिकार अली भुट्टो तो मम्मी डैडी बच्चे थे, उनको चाहिए था गवर्नमेंट के अंदर कोई ना कोई रोल, तो उन्होंने ये बोला कि गवर्नमेंट में रोल तो ऐसे मिलेगा नहीं क्योंकि भाई अवामी लीग तो बिल्कुल मेजोरिटी में। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने रोना धोना शुरू कर दिया। इनको गवर्नमेंट में रोल चाहिए था वेस्ट पाकिस्तान और ये चाहिए था, जिसकी वजह से बिल्कुल कॉपरेट नहीं कर रहे थे ईस्ट पाकिस्तान के साथ, अवामी लीग के साथ बिल्कुल कॉपरेट नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आए, कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बन पाया। देखो अगर आपके लोग ही कॉपरेट नहीं करेंगे तो कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ से बनाओगे, कानून कहाँ से बनाओगे। फिर आप ये बताओगे जब अवामी लीग इलेक्शन जीत गई तो उन्होंने, आपको ये बात पता होनी चाहिए कि अवामी लीग ने क्या बात कही थी। अवामी लीग ने ये बात कही थी कि भाई हर चीज के अंदर, हर चीज के अंदर हर पावर अलग होगी, मतलब सिर्फ जो जीतेगा उसके पास डिफेंस ऑफ फॉरेन पावर्स होंगी, बाकी सारी पावर्स किसके पास होंगी, ईस्ट और वेस्ट के पास।
मुजीब के सिक्स पॉइंट्स में आपको ये बात याद होनी चाहिए। अवामी लीग जब इलेक्शन जीत गई ऑन द बेसिस के सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर कम होनी चाहिए, वो जीत गई। लेकिन जैसे ही जीती तो जितने भी एरियाज थे पाकिस्तान के वो सारे पावर मांगने आ गए कि भाई हमें पावर चाहिए, हमें पावर चाहिए। अब उस वक्त इतने फंड्स नहीं थे कि सेंट्रल गवर्नमेंट उनको पावर दे सके, और जिसकी वजह से जब उनके लोग जो थे वो उनके खिलाफ होना शुरू हो गए तो क्या आना शुरू हो गए, कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आ गए। तीन रीजन है कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस के, आप क्या बताओगे कि पहला, जब आपके पास अवामी लीग जीत गई तो उनका राइट बनता था कि वो लोग अपनी पूरी पार्टी फॉर्म करें, लेकिन जो हमारे Yahya Khan भाई थे उन्होंने पहला जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का सेशन था उसको डिले कर दिया, जिसकी वजह से कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आए। दूसरा रीजन, लीडर्स जो थे वेस्ट पाकिस्तान के वो जलते थे। जुल्फिकार अली भुट्टो भी वेस्ट का था, तो जुल्फिकार अली भुट्टो को रोल चाहिए था, लेकिन वो हार चुका था, जिसकी वजह से उसने कॉपरेट बिल्कुल नहीं करा ईस्ट पाकिस्तान के साथ, अवामी लीग के साथ, जिसकी वजह से कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आए। तीसरा रीजन आप क्या बताओगे, अवामी लीग इलेक्शन जीत गई ऑन द बेसिस के सेंट्रल गवर्नमेंट के पास सिर्फ दो पावर्स होनी चाहिए, बाकी पावर्स प्रोविंसेस के पास होनी चाहिए। जैसे ही वो लोग इलेक्शन जीते, डिफरेंट लोग क्या आना शुरू हो गए, पावर मांगना आना शुरू हो गए। अब पैसे और इतने थे नहीं, जिसकी वजह से वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही क्या थे, वो सारी पावर्स रखी, और जिसकी वजह से लोग उनको सपोर्ट करना रह गए और कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आए, कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बन पाया। अब ये सवाल कहाँ पर आया और किस तरीके से आया है, तो ये आप लोग जल्दी से देख लें। Why did the victory of Awami League in 1970 elections in Pakistan cause a constitutional crisis? The Awami League had won a landslide victory in East Pakistan and the National Assembly and was in a position to form a government on its own. However, President Yahya Khan postponed the first session of Constituent Assembly, delaying the right of Awami League to take over the National Assembly by forming a government, जिसकी वजह से constitutional crisis आए। Awami League with huge number of seats from East Pakistan mean that the future Prime Minister and the entire cabinet could be formed from the Awami League. This fact was not very well taken by the political leaders of West Pakistan who resented to be controlled by a government led by East Pakistan. वो लोग jealous होते थे कि भाई ईस्ट पाकिस्तान का रूलर क्यों होगा। Even though Zulfikar Ali Bhutto and the Pakistan People's Party had won an overwhelming victory in West Pakistan, it was likely it would have no role in the future government, whereas Zeb wanted government in West Pakistan, claiming that his party hold the majority of the seats in West Pakistan, hence did not cooperate with the Awami League, which in result caused constitutional crisis. Third reason, the Awami League had won the election on a program limiting the power of central government over the provinces. The different areas of the country wanted to have control over their foreign exchange earned from trade, which would subsequently reduce the funds to the central government in West Pakistan. Hence, there was constitutional crisis कि भाई आपके constitutional crisis इस वजह से आए। अब सवाल आपके पास एक आ सकता है कि भाई अवामी लीग इलेक्शंस क्यों जीती? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शंस क्यों नहीं जीती और अवा, अवामी लीग इलेक्शंस क्यों जीती। अब इसके अंदर हम क्या बताएंगे, सबसे पहले जो है कुछ ऐसी चीजें जो कि आपको पहले से पता होनी चाहिए, वो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे पढ़ लेते हैं। सबसे पहले द ईस्टर्न विंग, ये कचरा सवाल है लेकिन आपको पता होना चाहिए यार अवामी लीग क्यों जीती, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्यों नहीं जीती। The eastern wing, eastern wing का मतलब है East Pakistan, resented that they were under represented in the army. आपको इनजस्टिसेस याद होंगी कि उनको सिर्फ 10% आर्मी के अंदर वो थी, सिविल सर्विस, सिविल सर्विस के अंदर सिर्फ 15% थी। And justice as most of the high post were occupied by the West Pakistan. They were frustrate, frustrated as their interests were being overlooked and thought of separation, जिसकी वजह से उन्होंने वोट ही अवामी लीग को करा। दूसरा reason, Yet another reason was that East Wing had a weaker industrial base than the West and forced many floods, and the Bengalis felt that the government relief attempts were half-hearted. The rescue and the rehabilitation by the government were slow in severe floods which hit East Wing in 1970, Bhola cyclone, hence they felt neglected by the West Pakistan and thought of separation. क्या मतलब है? एक तो इंडस्ट्रीज बननी नहीं थी ईस्ट के अंदर, वेस्ट बहुत ज्यादा तरक्की कर रहा था। फिर आप ये बताओगे कि जब अगर कोई मसला भी आता था ना तो बंगालीज की मदद, आपको ये बात बताना बहुत ही शर्मिंदगी की बात है कि हम लोग वेस्ट के अंदर रहते हुए ईस्ट की मदद नहीं करते थे। भोला साइक्लोन आया 1970 के अंदर, उधर जाकर एनजीओ ने जाके मदद करी, गवर्नमेंट ने मदद नहीं करी। मतलब शर्म से डूब जाना चाहिए। और बंगाली जो हमसे अलग हुए, बिल्कुल सही अलग हुए, क्योंकि हमने उनके ऊपर जुल्म करा तो ही अलग हुए। तो आप ये बताओगे कि हमने उनके ऊपर जुल्म करा जिसकी वजह से उन्होंने वोट हमें नहीं दिया और अवामी लीग को ही वोट दिया, जिसकी वजह से अवामी लीग वाज सक्सेसफुल। और फिर आप ये बताओगे कि इकोनॉमिक पॉलिसीज से वो जो है वो बिल्कुल सेटिस्फाइड नहीं थे। East Pakistan were not satisfied with the economic policies of Ayub government. They organized themselves under the leadership of Sheikh Mujibur Rahman and presented their demands for full autonomy under 6 points. Mujib got the support and people voted for them. East Pakistan had more population and more seats compared to West Pakistan. That's why he won with big margins. मतलब ये है कि भाई वो जीत गए। क्यों जीत गए? सवाल आएगा कि भाई क्यों जीत गए। पहला कि हमने उनके ऊपर जुल्म बहुत करा, हमने उनके साथ इनजस्टिसेस करी। दूसरा, भोला साइक्लोन का हमने उनकी मदद नहीं करी। तीसरा, आप ये बताओगे कि उनकी पॉपुलेशन ज्यादा थी तो इसकी वजह से उनकी सीट ज्यादा थी, जिसकी वजह से they easily won the elections, वो लोग इलेक्शंस इजीली जीत गए। तो ये हमारे पास कहानी थी। होपफुली आप लोगों को ये कहानी समझ आ गई होगी। अगर किसी को भी ये कहानी में मसला है तो वो मुझसे पूछ सकता है।
Preview.